Yuva Tarang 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 Yuva Tarang.
मेरे जीवन का मकसद तू है, मेरे जीने का कारण तू है, मेरे जीवन का मकसद तू है, मेरे जीने का कारण तू है। मैं जीऊँ या मरूं वो तेरे लिए है, तू मेरा प्रभु। मेरे जीवन का मकसद तू है, मेरे जीने का कारण तू है, मेरे जीवन का मकसद तू है, मेरे जीने का कारण तू है। मैं जीऊँ या मरूं वो तेरे लिए है, तू मेरा प्रभु। पिछला सब भूल कर मैं आगे दौड़ा चलूं, जो मेरे लिए धन था उसको मैं त्याग दूं। पिछला सब भूल कर आगे दौड़ा चलूं, जो मेरे लिए धन था उसको मैं त्याग दूं, कि मैं पाऊँ उससे पुरस्कार, दौड़ा मैं जाऊं, कि मैं पाऊँ उससे पुरस्कार, दौड़ा मैं जाऊं। मैं जीऊँ या मरूं वो तेरे लिए है, तू मेरा प्रभु।
Yuva Tarang के सभी सदस्यों को जयसु। मेरे प्रिय युवा भाई और बहनों, मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूं कि आप इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं। आज मैं ये घोषणा करते हुए बहुत आनंद महसूस करता हूं कि दो साल के बाद इस वर्ष आश्रम में युवाओं के लिए विशेष कार्यक्रम, विशेष sadhana चलाई गई और उसमें अच्छी संख्या में लोगों ने भाग लिया। युवतियों की sadhana में 260 से भी ज़्यादा लोगों ने भाग लिया और युवकों की sadhana में 160 से भी ज़्यादा लोगों ने। बहुत ही अच्छा रहा। दोनों साधनाओं में बड़ी कृपा बरसती रही। मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूं कि प्रभु ने इस वर्ष हमारे युवक युवतियों को बहुत आशीर्वाद दिया है। अगले वर्ष हो सके तो आप भी इसमें भाग लेने का प्रयास करेंगे। मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूं कि प्रभु इस कार्यक्रम को बरकरार रखने के लिए हमारी मदद करते रहे हैं। आज आपको वचन सुनाएंगे फादर प्रज्ञान। हर बार आपको एक एक नए नए विषय पर वचन सुनाया जा रहा है जो आपके जीवन से संबंधित है। प्रभु से प्रार्थना कीजिए कि प्रभु तेरे पवित्र वचनों के अनुसार मैं जीवन जी सकूं, तेरे पवित्र वचन मेरे लिए एक सहारा बन सके। ध्यान से सुनिए और वचन को ग्रहण कीजिए।
ख्रिस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों तथा मेरे युवा साथियों, आप सबको जय यीशु। हम सब्जी मंडी में जाते हैं कुछ खरीदने के लिए, बाजार में जाते हैं कुछ खरीदने के लिए। विशेष करके आप देखेंगे सब्जी मंडी में जब कुछ खरीदने के लिए जाते हैं, फल खरीदते हैं, सब्जी खरीदते हैं, मिर्ची खरीदते हैं, प्याज खरीदते हैं, अलग-अलग चीज़ें खरीदते हैं। और जब खरीदते हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि दुकानदार थोड़ा सा बढ़ा के दे देता है या कभी-कभी थोड़ा सा घट भी जाता है। लेकिन इससे ना बेचने वालों को कोई परेशानी है, ना खरीदने वालों को कोई परेशानी। दोनों को इतना ज़्यादा परेशानी नहीं होता है और दोनों खुश रहते हैं, मान लेते हैं ठीक है। और ये आजकल का बात नहीं है, सदियों से चलते आ रहा है। लेकिन आप सोचिए, अगर आप सोना खरीदने के लिए जाएंगे तो ऐसा होता है क्या दुकानदार आपको थोड़ा सा बढ़ा के दे देगा? कतई नहीं करेगा। या का, क्या आप सोचेंगे कि थोड़ा सा घटा के आप ले लें? ऐसा भी नहीं होता है। अगर आप जमीन खरीदने के लिए जाएंगे या मकान खरीदने के लिए जाएंगे या कीमती चीजें खरीदने के लिए जाएंगे या गाड़ी खरीदने के लिए जाएंगे, तब भी ऐसा होता है, ना घटा के देते ना बढ़ा के देते। यानी खरीदना और सौदा करना दोनों में अंतर है। छोटी-छोटी चीजों का हम सौदा करते हैं, बड़ी चीजों को हम खरीदते हैं।
अगर हम अपने जीवन में देखेंगे तो हमारे जीवन में भी कुछ ऐसा होता है सच्चाई और झूठ के बीच में। हमें सिखाया जाता है स्कूलों में, छोटे से बचपन से लेकर हमको सिखाया जाता है कि सत्य बोलो, सच्चाई बोलो, झूठ नहीं बोलना। आगे भी हमको यही सिखाया जाता है और बड़े होकर हम, हम भी दूसरों को यही सिखाते हैं। लेकिन जब परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग झूठ बोलते हैं, सत्य बोलते नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग सत्यों को इस्तेमाल करते ही नहीं है। अब देखिए, बच्चे मम्मी पापा को झूठ बोलते हैं, पत्नी पति को झूठ बोलती है, पति पत्नी को झूठ बोलते हैं, दुकानदार खरीदने वालों को झूठ बोलता है, पुलिस स्टेशन की बात तो मत कीजिए, नेताओं की बात तो छोड़िए, सब लोग झूठ बोलते हैं और सभी जगह झूठ ही झूठ है। और ऐसा लगता है कि सत्य का कोई मायने नहीं है, कोई वैल्यू ही नहीं है, सत्य है ही नहीं है, ऐसा लगता है। लेकिन पवित्र बाइबल हमें बताती है, सूक्ति ग्रंथ अध्याय 23 पद संख्या 23 में, सत्य खरीदो उसका सौदा मत करो। यानी सत्य कीमती है, उसमें दम है, उसमें पावर है, सत्य में शक्ति है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा हम झूठ का इस्तेमाल करते हैं। और हम अच्छे से जानते हैं कि जब हम झूठ बोलते हैं तो खतरा है, और खतरा होता है। जब झूठ बोलते हैं धीरे धीरे वो झूठ के वश में आ जाते हैं और धीरे धीरे उनका स्वतंत्रता खत्म हो जाता है। मैं एक सच्चा घटना आप लोगों के साथ रखना चाहता हूं, जो कि कुछ दिन पहले Matridham Ashram में एक भाई आया था। उनके साथ मेरा जो बातचीत हुआ उस दौरान मुझे पता चला, वो जो भाई है वो जवान है, वो एक व्यापार शुरू किया और वो चाह रहा था कि उस व्यापार को वो आगे लेकर जाएं। साथ ही साथ वो जो भाई है नेताओं के साथ भी काम करता था। उनकी जो मम्मी है सरकारी जॉब करती है, पापा जो हैं वो भी काम करते हैं, अच्छा सैलरी आता है, घर पे पैसा आता है। उस लड़के के मम्मी पापा उस पर इतना भरोसा किए कि उन्होंने सब कुछ फ्री दे रखा, एटीएम कार्ड दिए, सब कुछ दिए।
और वो लड़का अपने दोस्तों के साथ मिलकर पैसा खर्च करने लगा, थोड़ा-थोड़ा सा निकलने लगा और धीरे-धीरे ज़्यादा-ज़्यादा निकल लिया और उनके अकाउंट से पैसा ख़त्म होते जा रहे थे। वो लड़का का बड़ा भाई और उनके मम्मी पापा सब लोग परेशान हो गए। वे सोचने लगे कि पैसा जाता कहाँ है और सब मिलके इनको पूछे कि क्या तुम पैसा निकालते हो बैंक से, और वो लड़का मना कर दिया क्योंकि वो डर रहा था। और धीरे-धीरे ऐसा करते हुए करीब नौ दस लाख खत्म कर दिया। परिवार में सब लोग परेशान हो गए, उनको पूछने लगे, लेकिन वो सच्चाई को बताने के लिए तैयार नहीं था। और ऐसा हुआ कि उनके मम्मी पापा एफआईआर दर्ज कराने के लिए कोशिश किए, अपने बड़े बेटे को भेजे, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा होता था कि एफआईआर दर्ज नहीं करा पाते थे। और इसी दौरान वो जो लड़का है, उनका बड़ा भाई, उनको एक ध्यान सेंटर में लेकर जाता है। वहाँ वे लोग ध्यान में भाग लेते हैं। फिर भी यह लड़का किसी को बताने के लिए डर रहा था। और ऐसा हुआ कि वे इस Matridham Ashram में आए और ऐसा हुआ कि हमारा आंतरिक चंगाई का sadhana था और वे दो भाई मिलकर यहाँ Matridham Ashram में आए। एक दिन उनका बड़ा भाई मुझसे मिलने के लिए आता है और सारी बातें बताता है कि पैसा कैसे जाता है अकाउंट से। फादर, मम्मी पापा सब लोग परेशान हैं, हमें ये समझ में नहीं आता है कि हम क्या करें। बाद में उनका जो छोटा भाई है, जिन्होंने ये सब गलती किया, वो मेरे पास आया और मुझे सब कुछ बता दिया। मैंने उनको पूछा कि इतना दिन ऐसे कैसे चले, क्यों मम्मी पापा से छुपाए, मम्मी पापा को क्यों नहीं बताए या किसी पुरोहित को क्यों नहीं बताए? तो उन्होंने कहा, फादर मुझे बहुत डर लगता था और मैं किसी पर भी विश्वास नहीं कर पाया। मुझे लगता था कि सब लोग मुझे डांटेंगे, कोसेंगे और मेरे विरुद्ध उल्टा सीधा कहने लगेंगे, इसीलिए मैं किसी पर भरोसा नहीं कर पाया।
लेकिन अच्छा हुआ कि उन्होंने सब कुछ मुझे बता दिया। और मैं उनके मम्मी पापा के साथ बात किया, उनके भाई के साथ भी बात किया, और उनके मम्मी पापा इतने अच्छे हैं, इतने प्रार्थनामय हैं, बहुत समझदार है, बहुत अच्छे हैं कि उनको समझ गए। और उनका बड़ा भाई भी बहुत अच्छे हैं, उनका बड़ा भाई भी उनको समझ गए। थोड़ा सा डांटे, लेकिन उनको सब कुछ माफ़ कर दिए। ऐसा होता है जब हम झूठ बोलते हैं, सच्चाई को छुपाते हैं, तो धीरे-धीरे हम झूठ के बंधन में, कब्जे में आ जाते हैं। जिस तरह वो लड़का था, नींद नहीं आती थी, रात भर वो नदी के किनारे बैठता था, खाने पीने के लिए मन नहीं करता था और असत्य के कब्जे में जकड़ा हुआ था। मेरे प्यारे भाई और बहनों, जब हम झूठ बोलते हैं तो उस झूठ को छिपाने के लिए ना जाने हमें कितने बार झूठ बोलना पड़ता है। लेकिन एक बार सच्चाई बोलते हैं तो हो सकता है हमें डांट मिलेगा, हो सकता है हमें मार भी मिल सकता है, लेकिन उसके बाद हम स्वतंत्र हो जाते हैं, आज़ाद हो जाते हैं, अच्छा लगता है, कोई टेंशन नहीं रहता है। और यही कारण है यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय 8 पद संख्या 32 में प्रभु यीशु कहते हैं, तुम सत्य को पहचान जाओगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र बना देगा। यह सत्य कौन है? यह सत्य कौन है? हम पढ़ते हैं यूहन्ना के सुसमाचार में अध्याय 14 पद संख्या 6 में प्रभु यीशु कहते हैं, मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूं। यानी प्रभु यीशु स्वयं सत्य है, और जब हम सत्य बोलेंगे तो स्वतंत्र हो जाएँगे। हमें ऐसा लगता है कि जब हम झूठ बोलते हैं तो सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन अंदर से हम ठीक नहीं रहते, हम सुरक्षित महसूस नहीं करते, डरते रहते हैं, ये सोचते रहते हैं तो कभी ना कभी पता चल जाएगा, अगर पता चल जाएगा तो क्या होगा। ऐसा ही होता है। उस लड़के को भी यही डर था और यही कारण है उनको नींद नहीं आती थी, परेशान हो जाते थे, घबरा जाते थे। ऐसा लग रहा था उनको कि वे पागल पागल सा हो रहे थे। उनके मम्मी पापा भी परेशान थे, पैसा से ज़्यादा बढ़कर उनके मम्मी पापा उनके लिए चिंता कर रहे थे।
अगर हम झूठ बोलते हैं तो हमारे जीवन में क्या हो सकता है आप समझ सकते हैं। तो हम झूठ क्यों बोलें? कितना भी बड़ा परेशानी क्यों ना हो, कैसा भी परिस्थिति क्यों ना हो, क्यों हम सच्चाई नहीं बोले? क्यों हम छुपाएँ? आज हम निर्णय लेंगे। निर्णय लीजिए कि सच्चाई बोलना है। केवल हम सीखते हैं उतना काफी नहीं है। सब लोग सीखते हैं, सीखने के बाद उसको कार्य में करते हैं या नहीं वो मायने रखता है। जब हम छोटे रहते हैं हम सबको सिखाया जाता है बचपन से लेकर, झूठ नहीं बोलना, सत्य बोलना, सच्चाई बोलना। लेकिन ऐसा होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग झूठ ही बोलते हैं। एफेसियों के नाम संत पौलुस का पत्र में संत पौलुस लिखते हैं अध्याय 6 पद संख्या 14 में, आप सत्य का कमरबंद कसकर और धार्मिकता का कवच धारण करें। यानी सत्य और धार्मिकता जो है हमें ग्रहण करना जरूरी है, उसको धारण करना जरूरी है। तब हम स्वतंत्र हो जाएँगे, तब हम अपने जीवन में जो परेशानी है उसका सही तरीके से सामना कर सकते हैं। सत्य बोलना आसान नहीं होता है, क्योंकि सच्चाई बोलने से हमारा जो कमजोरी है वो पता चल जाता है। सच्चाई बोलने से हम जो दोषी हैं वो पता चल जाता है। सच्चाई बोलने से लोगों के सामने, लोगों के नज़र में हम गिर जाते हैं। सच्चाई बोलने से हो सकता है लोग हमें घृणा करने लग जाते हैं, लेकिन भूलिए मत कि आप अंदर से स्वतंत्र हो जाते हैं। अंदर से कोई डर नहीं रहता, अंदर से आप परेशान नहीं रहेंगे, अंदर से आप घबराएँगे नहीं, बल्कि आप स्वतंत्र हो जाएँगे। और यही कारण है कि प्रभु यीशु कहते हैं, तुम सत्य को पहचान जाओगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र बना देगा। प्रभु पर भरोसा रखने वाला कभी शैतान के कब्जे में नहीं रहता है, झूठ के कब्जे में नहीं रहता है। प्रभु पर विश्वास करने वाला स्वतंत्र होता है, आजाद होता है, और आजाद होना भी चाहिए। विशेषकर जवानी में हम ज्यादा झूठ बोलते हैं, क्योंकि जवानी में हमें अपने दोस्तों के साथ जाना है, अपने फ्रेंड्स को मिलना है। तो मम्मी पापा पूछते हैं, बेटा कहाँ जा रहा है? तो बेटा कहेगा मैं कॉलेज जा रहा हूं, लेकिन जाएगा अपने गर्लफ्रेंड के साथ। बेटी से पूछते हैं, बेटी कहाँ जा रही है? वो कहेगी मैं ऑफिस जा रही हूं, लेकिन जाएगी अपने बॉयफ्रेंड के साथ।
और आखिरी में नतीजा ये होता है कि वे गलत रास्ते में चलने लग जाते हैं, गलत कदम उठा लेते हैं और नतीजा बहुत भयानक होता है। कभी-कभी वे टूट जाते हैं। और जब मम्मी पापा को पता चलता है तब तक लेट हो चुका होता है, देरी हो चुका होता है। मम्मी पापा सोचते हैं मेरी बेटी ऐसी नहीं थी, ये कैसे ऐसे हो गई, मेरा बेटा इतना बड़ा गलत काम नहीं कर सकता था, वो नहीं कर सकता है, वो ऐसा कैसे किया। जब दूसरे लोग बताते हैं तो मम्मी पापा एक्सेप्ट करने के लिए, स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं रहते हैं। क्यों? क्योंकि अपने बेटी, अपने बेटा का सच्चाई उनको पता नहीं है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आइए हम निर्णय लें कि हम सच्चाई बोलेंगे, चाहे वो कितना भी बड़ा परेशानी क्यों ना हो, चाहे वो कितना भी बड़ा गलती क्यों ना हो। अपने साथ जो कुछ भी हुआ है अपने मम्मी पापा को पहले बताएँगे। मम्मी पापा हो सकता है हमें डांटेंगे, लेकिन हमें सुधारेंगे। मम्मी पापा हो सकता है एक दिन के लिए हमसे बातें नहीं करेंगे, लेकिन हमको छोड़ेंगे नहीं। तो इसीलिए झूठ नहीं बोले। विशेष करके अपने मम्मी पापा को तो कम से कम सच्चाई बताइए, अपने भाई बहन को तो कम से कम सच्चाई बताइए, जिसके द्वारा आपके अंदर जो कमजोरी छुपा हुआ है, जो शैतान बैठा हुआ है, जो आपको बंधन में रखा है, उस बंधन से आप स्वतंत्र हो जाएँगे, उस बंधन से आप आज़ाद हो जाएँगे। बोलना तो बहुत आसान होता है, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ कि बोलना तो बहुत आसान होता है, लेकिन जब परिस्थिति सामने आ जाती है तो सच्चाई बोलने में बहुत दिक्कत होता है, डर लगता है, घबरा जाते हैं। लेकिन हमें सच्चाई बोलना है और दूसरों को भी सच्चाई बोलने के लिए सिखाना है, ताकि इस दुनिया में झूठ का सौदा हो और सच्चाई को खरीदा जाए, सच्चाई को लोग कीमती समझे, सच्चाई को लोग बढ़ावा दे, सच्चाई को लोग वैल्यू दे, ताकि इस संसार में हमेशा प्रभु का राज्य आवे। आइए हम प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि प्रभु हम सबको सच्चाई बोलने के लिए बल दे, शक्ति दे और हमारा मदद करे। आमीन।
धन्यवाद फादर प्रज्ञान, प्रभु आपको आशीष दें। आइए हम प्रार्थना करें, अपनी आँखें बंद कीजिए। धन्यवाद देते हैं प्रभु यीशु इस सुंदर समय के लिए, तेरे इन अनमोल वचनों के लिए धन्यवाद देते हैं। आज मैं विशेष रूप से अपने छोटे भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूं।
तेरे पवित्र वचनों के द्वारा उन्हें प्रकाश मिले, उन्हें जीवन के लिए आवश्यक मार्गदर्शन मिले। तूने कहा कि मैं ही मार्ग, सत्य और जीवन हूं। तू ही हमारे लिए मार्ग है, तू ही हमें मार्ग दिखाता है, तू ही हमारे लिए सत्य है, तुझसे ही हमें सत्य प्राप्त होता है, तू ही हमारे लिए जीवन है, तुझसे हमें जीवन प्राप्त होता है। मैं इस समय प्रार्थना करता हूं मेरे छोटे भाई बहनों के लिए, बराबर उनको मार्ग दिखाइए। उनके जीवन के मार्ग में अगर किसी प्रकार का भ्रम, किसी प्रकार के अंधकार की शक्तियां आई हैं, उसे दूर करके उन्हें सही मार्ग दिखाइए, उन्हें सत्य का ज्ञान कराइए, उनके भ्रमित मनों को पवित्र आत्मा के द्वारा प्रकाशित करके सत्य का ज्ञान कराइए। उन्हें अपना जीवन दीजिए, सामर्थ्य दीजिए, शक्ति दीजिए, उत्साह दीजिए। प्रभु यीशु हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण कर, आमीन। सिर झुकाइए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा आपको आशीर्वाद प्रदान करें। आमीन। सबको जय यीशु।
मुझ पर हुई है कृपा, बेकार न जाने दूँ, जिसने मुझे है चुना उसकी ओर मैं बढ़ूं। मुझ पर हुई है कृपा, बेकार न जाने दूँ, जिसने मुझे है चुना उसकी ओर मैं बढ़ूं। देखूं तेरी सलीब पर खींचा मैं जाऊं, देखूं तेरी सलीब पर खींचा मैं जाऊं। मेरे जीवन का मकसद तू है, मेरे जीने का कारण तू है, मेरे जीवन का मकसद तू है, मेरे जीने का कारण तू है। मैं जीऊं या मरूं वो तेरे लिए है, वो मेरा प्रभु।